वो अफसोस था या हत्या जो भी था, यहाँ उस जवाब के इंतज़ार में हरगिज़ नहीं था, मगर वो yahiya के नेचर से भी बाखूबी वाकिफ़ था। शायद फिर ज़िंदगी में हमारी दोबारा मुलाकात कभी ना हो। वो बोली तो आवाज़ गम से भारी हो रही थी, एक अच्छे मुखलिस दोस्त को खोने का गम।
फिर मैं आपसे जन्नत में मिलूंगा।
वो स्टीयरिंग पर हाथ जमाए तमानियत से खोया हुआ।
वहाँ तो मुझे कोई आपसे मिलने से मना नहीं करेगा।
वो दूसरा जुमला भी भूल गया और वो अभी तक हफीज़ उसे घूर रही थी और वो तमाम सफ़र उससे खामोशी से काट दिया। umaima ने इस बेतुकी बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा था। रात के बारह बज रहे थे। गाड़ी पोर्च में रुकी। umaima याहान और सोए इब्राहिम का काल खींचकर उन्हें गुड नाइट कहती लॉन की तरफ आई। बेख्तियार नज़र टेरिस की तरफ उठी, जहाँ वो ढीली ट्राउज़र शर्ट में मलबूस सनैन गोश लिए खड़ा था। वो इब्राहिम की वापसी का सुनकर उसे देखने गई। उसे सोता पाकर ईसा कमरे में वापस आई। आपसे कुछ पूछना है मुझे। आसिक ने आंखों से बाजू हटाया और उसके करीब गोद में तकिया रखे बैठी थी। वो करवट लिए उसकी तरफ झुका, पूरी आंखें खोले देखने लगा।
ऐसे बात करोगी तो मैं सारी रात तुम्हारे सवालों के जवाब दे सकता हूँ।
अभी मुझे सिर्फ इतना बताएं, हर फजार की उस शाही रियासत को मलियामेट आपने किया है ना?
अच्छे शोहर बीवी से झूठ नहीं बोलते, इसलिए मैं सच बताऊंगा। हाँ, मैंने वहाँ बम ब्लास्ट किया है। उसने मेरी मोहब्बत पर इस इमारत को फोकियत देकर तुम्हें मुझसे बदज़न करने की कोशिश की थी। बस इसी मैंने उस शानदार इमारत को हाँक कर दिया।
वो पुरसुकून था। ईसा ने सर झटका।
तुम मेरी ज़िंदगी में आने वाली दूसरी औरत हो जिससे मेरी मोहब्बत बेशुमार है।
पहली कौन? उससे बात ही मुकम्मल नहीं होने दी।
मेरी माँ।
वो कहकर मुस्कुराया। और मैं आखिरी भी हूँ। ईसा भी मुस्कुरा दी। हंसी की मुस्कुराहट सिमटी।
तुम आखिरी नहीं हो क्योंकि तुम दूसरी हो और आखिरी मेरी तीसरी मोहब्बत होगी।
वो इत्मीनान से कहता गया, तीसरी चुड़ैल कौन है? वो बल खाकर हैरत से मुसाफिर हुई।
तुम हमारी बेटी को चुड़ैल नहीं कह सकती, वो तो शहजादी होगी मेरी।
sikandar की इत्मीनान काबिल दीद था। ईसा मुस्कुराहट रोकने की तग दो करती कुशन उसे मार चुकी थी। आप सादे तरीके से नहीं कह सकते थे, पहेलियाँ बुझाना ज़रूरी होता।
अगर मैंने तुमसे पहेलियाँ बुझवाई तो तुम्हारा दिमाग समेत तुम भी उनमें उलझ जाओगी।
वो कहकर हंसा। ईसा ने उसे हल्की से घूरा। आप मुझे बेवकूफ़ कह रहे हैं।
वैसे मुझे मालूम नहीं था मेरी बीवी इतनी समझदार है।
उसका मदम कहकर ईसा को दबा गया। वो करवट बदल कर लेट गई।
नाराज़गी बजा है मगर मुझसे रुख मोड़कर मेरी जान नहीं निकालो।
उसे खींचकर अपने सीने पर उसका सर रखा।
असूलन आपको मुझे मनाना चाहिए, आवाज़ से आवाज़ उभरी।
कैसे मनाऊं?
वो बंद आंखों से मुस्कुराया।
चॉकलेट्स चाहिए।
वो तो बच्चे खाते हैं, मुझे गुलाब चाहिए। फरमाइश करती वो नींद में उतर गई। मलिक विला में गहमा गहमी मची हुई थी। शोर से उसकी आंख खुली, उससे आंखें मली, वो पुरसकून नींद सोकर उठी थी। पहले जैसी थकावट और वहशत आज उसके साथ का हिस्सा नहीं थी। उसे तकिए के साथ रखा कैचर उठाकर बाल बांधे, बेड से उतर कर वो आगे आई। उस दिल फरेब से मंजर ने उसे खुशामदीद कहा। नाक के नथनों से टकराती खुशबू ने उसे किसी के हज़ार में जा खड़ा किया। सामने ही ड्रेसिंग पर फ्रेश गुलाब के फूल का गुलदस्ता रखा था। वो आगे बढ़ी, उन्हें उठाकर खुशबू सूंघी। नज़र दाईं तरफ गई तो खिड़की के साथ रखी चेयर पे एक और गुलदस्ता और साथ कार्ड भी मौजूद था और उसमें मौजूद उन दो सतरों को पढ़कर वो मसरूर सी हुई।
पहला गुलदस्ता तुम्हारे फर्माबरदार शोहर की तरफ से, डियर वाइफ। दूसरा गुलदस्ता तुम्हारे शहजादे की तरफ से, डियर प्यारी मम्मी के लिए।
वो मुस्कुराती बाहर आई।
जूस पी लें, नाश्ता रोज़ के साथ कर लीजिएगा।
ड्राइंग रूम में बैठे murslin ने तूबा से ट्रे लेकर sikandar के सामने टेबल पर रखी।
Thanks मम्मा।
जाती तूबा रुक गई और मुस्कुराई। मामा भी कह रहे हो, शुक्रिया भी कर रहे हो। sikandar के माथे से बाल हटाती वो नफ़ी में सर हिलाकर बोली। वो murslin के बात होने पर तूबा को सिर्फ मामा कहता था, बाकी अपनी सास को तो वो अपने ससुर की तरह ही पुकारता था। आर्यन मलिक की मासूम बीवी।
इन्हें हकीकत नहीं मालूम।
तूबा के जाने के बाद वो murslin की तरफ पलटा।
कुछ हकीकतें गूंगी होती हैं, इसलिए वो बयान नहीं हो सकती।
इस जवाब पर sikandar मुस्कुरा दिया। वो सुबह जॉगिंग के वक्त से murslin के साथ था।
कहाँ जा रहे हैं?
उसे उठते देखकर पूछा गया।
बीवी का दीदार करने जा रहा हूँ।
वो मुस्कुरा कर बाहर आया। पीछे murslin तूबा को लेकर गहरी सोच में डूबा था। हर राज कहानी नहीं होते जिसे दर दर सुनाया जाए। कुछ राज लाश की तरह होते हैं जिनकी सिर्फ तदफीन की जाती है, उन्हें सपुर्द खाक किया जाता है, पोस्टर नहीं लगाए जाते। वो लॉन्च की तरफ गया जहाँ मलिक विला के बड़े मौजूद थे और आज भी बच्चों की तरह लड़ रहे थे। वो आर्यन को देखकर मुस्कुराया। ओपन डाइनिंग हॉल में आया जहाँ दो लोग लड़ रहे थे और तीसरा चिप्स खा रहा था।
शादी वाले दिन दूल्हा चिप्स नहीं खाता। ये बकवास लॉजिक आप ही की ईजाद करदा होगी।
मोबाइल से नज़र हटाकर yahiya ने धड़क कर कहा।
मेरी डिक्शनरी में अच्छी लॉजिक्स भी हैं, मगर मैं बंदा देखकर बोलता हूँ।
sikandar हंसी ज़ब्त कर गया। yahiya तिलमिला ही गया जो चिप्स पटकते बाहर निकल गया। sikandar चेयर पर बैठा हंसने लगा। हाय उसकी मासूम बीवी जो सोचती थी उसका फर्माबरदार शौहर शरीफ बन गया है। ये तो आप आप ही से जाकर पूछे ना, उनका आइडिया था, मुझसे क्यों खफा हो रहे हैं? वो आगे आगे चलते taha के पीछे चलती बोलती जा रही थी। चेहरे से साफ आया था उसे अपने शौहर की नाराज़गी बर्दाश्त नहीं होती। sikandar टेढ़ी आंख से उन्हें देखता मोबाइल निकाल के बैठ गया।
तो अभी जाकर अपनी आपी के पास रहो, मेरे रूम में मत आना अब।
taha चेयर घसीट कर बैठ गया। आप कितने बदतमीज़ हैं। afaf उसके रूड लहजे पर रुआन सी हुई। वो मज़ीद चिढ़ गया।
मैं चौबीस घंटे में तुम्हारी कितनी बार तारीफ़ करता हूँ?
एक बार भी नहीं। afaf मुँह वसूरे बोली।
तो तुम क्यों चौबीस घंटे मेरे कसीदे पढ़ती रहती हो?
वो बरहम हुआ। afaf सूसू करती वहाँ से गई थी। कुछ ही देर गुजरी, वहाँ हमजा नुमादार हुआ। साथ afaf भी थी। sikandar को वो सब इंटरेस्टिंग लग रहा था। वो चेयर को वहाँ कर मोबाइल रखे बैठ गया।
तुमने मेरी बहू से फिर लड़ाई की? माफ़ी मांगो फ़ौरन। और वो क्यों डैड?
taha ने गर्दन अकड़ाई।
क्योंकि वो तुमसे नाराज़ है। नाराज़ ही अच्छी लग रही है।
वो बोल कर उठा। हमजा ने उसका कान खींच कर वापस घसीटा। afaf बच्चों जैसे खुश हो रही थी। sikandar आंखें फाड़े वो मंज़र दिलचस्पी से देख रहा था। izha वहाँ आई, वो सब भी जा चुके थे। वो उसके साथ आके बैठी। गुड मॉर्निंग, उससे विश किया। sikandar उसे सर पैर देखकर जैकेट की पॉकेट से गुलाब का फूल निकाल कर उसे दिया।
Good morning wife.
वो उसके एक्सप्रेशन देख कर मुस्कुरा रहा था। उससे एक गुलाब कहा था, लगता था उसका शोहर पूरी नर्सरी मलिक विला में उठा लाया था। बेटा, आपको ब्रेकफास्ट में क्या दूँ?
जो मेरी बीवी खाती है वो ही दे दे।
मैं तो मामा का सर खाती हूँ। हयाम को अपनी बेटी के नसीब पर रश्क आता था, मगर बेटी के उल्टे जवाबों पर वो भुनना उठती थी। ज़रा जो अपनी ज़बान का सही इस्तेमाल कर लेती।
वैसे मुझे आपको कुछ बताना भी था।
चाय कप में उंडेलती हयाम ने हाजिक को सवालिया नज़रों से देखा।
आप जितनी मासूम है ना, आपके शोहर, मेरा मतलब मेरे ससुर, उतने ही खड़ूस है।
वो एक राज था, मगर उससे क्या खबर वो राज तो हयाम पर बीस साल पहले ही वाज़ेह हो चुका था। और आप मेरे डैड को हिटलर कहते हैं? अब की भरा सवाल था। हाजिक की मुस्कुराहट सिमटी, उससे दांत निकालते सर खुजाया।
वो तो तुम्हारा बेटा कहता है।
उससे इत्मीनान से सारा मलबा अपने बेटे के सर मूंड दिया। izha ने नफ़ी में सर झटका। izha बेटा, आपने afaf और taha को देखा? नहीं छोटी मामा।
जी मैंने देखा है। अभी कुछ देर पहले आपके शोहर उसे कान से पकड़कर बाहर की तरफ लेकर गए हैं और ये सब करवाने वाली आपकी बहू मतलब afaf थी, जो उनके साथ ही थी।
वो बताकर सीधा हुआ। izha उसे हैरत से देख रही थी। आपने ये काम कब से शुरू कर दिए?
कौन से काम?
जो वेली बैठी लड़ाका औरतें करती हैं। देखना कुछ, सुनना कुछ और बात को मिर्च मसाला लगा के आगे पहुंचाना।
मेरा क्या कसूर अगर तुम्हारा घर ही चिड़ियाघर जैसा है तो?
वो ढिठाई से कंधे उचका कर बोला, हाजिक, अगर अब आपने मेरे डैड और मलिक विला के बारे में एक लफ्ज़ और कहा तो मैं आपसे नाराज़ हो जाऊंगी। वहाँ से धमकी दी गई।
अच्छा नहीं कह रहा। वैसे पाकिस्तान में चिड़ियाघर बहुत सारे हैं।
कहकर उससे चाय का कप होठों से लगा लिया। izha अपनी चाय लेती तनफन करती उठ गई। पीछे उसका कहकहा बेसाख्ता था। वो रूठी हुई बीवी की तलाश में बाहर आया, जहाँ पहली नज़र लॉन में खेलते खान और इब्राहिम की तरफ उठी। फिर नस्वानी आवाज़ पर वो पलटा, चाहे अहमर और अनैरा थोड़ी दूर खड़े थे।
ताशी से मैं पूछ लूँगा, मगर तुम्हें मुझसे इजाज़त लेनी चाहिए थी। मैं शोहर हूँ तुम्हारा।
खबरदार, तुम टिपिकल शौहर बने। अनेरा ने उसका कॉलर दबोचा।
मुझे अकेले नींद नहीं आती।
अहमर मिनमिनाया, क्यों? तुम बच्चे हो जो तुम्हें अकेले नींद नहीं आती?
मैं तुम्हारा ज़हनी आदी हूँ, मुझे अब तुम्हारे बगैर रहने की आदत नहीं है।
वो दो टोक बोला, मगर बहस जारी रही। सिकंदर सर झटकता आगे बढ़ा। उसके ख्याल से मलिक विला को कोई बद्दुआ लगी हुई थी, जहाँ के तमाम अफराद हर वक्त लड़ते ही रहते थे, मगर उसे मालूम ही नहीं था। वही मलिक विला मोहब्बत और रिश्ते निभाने में सबसे आगे भी है। वो सुबह की अब मंजर आम पर आई थी। वो सो के अभी उठी थी या अभी भी हकीकत से भाग रही थी। उसके बिखरे हुलिये और बेतासुर चेहरे से अंदाज़ा लगा पाना मुश्किल था। रात सारी उससे सोचों के भंवर में गुजारी थी, मगर नतीजा जो आया था वो उससे आसान नहीं लग रहा था। एक आग का दरिया नज़र आ रहा था जिसे उससे डूब कर पार करना था, मगर सारी ज़िंदगी का पछताना भी उसे मंजूर नहीं था। ऐसा काफ़ी अरसे बाद हुआ था। umaima शाह शाहया मीर की तलाश में मारी मारी मलिक विला में फिर रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो दोस्ती के दिनों में उससे कोना कोना ढूंढा करती थी, आंखों में उसकी झलक उतारने और समात में उसकी पुरसोज़ आवाज़ के लिए। वो ड्राइंग रूम से होकर लाउंज से भी हो आई। डाइनिंग हॉल में देखा वो अभी पलटी लॉन के अंदरूनी समेत से वो उसे अंदर आता दिखाई दिया। मोबाइल में मसरूफ़ संजीदगी में डूबा। उसकी धड़कनें तेज़ तरीन हो रही थीं। yahiya यूं ही उसके साथ से गुजर गया। वो वहीं स्टिल रह गई। फिर धीमी सी आवाज़ उसके हलक से बरामद हुई, yahiya। एक पुकार ही थी और yahiya मीर के कदम समेत धड़कता दिल भी पल को रुक गया।
हाँ बोलो,
वो खुद को नॉर्मल करता खुद उसके सामने आया। वो दिखाना चाह रहा था वो खुश है, उसके बगैर भी और किसी और के साथ भी खुश रह सकता है।
जल्दी बोलो, मुझे बहुत काम है।
उसकी भारी आवाज़ पर umaima पर छाया सकता टूटा। वो मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी थी। वो मुसलसल उसे देख रहा था। वो तो ये भी नहीं कर पा रही थी।
मैं सुन रहा हूँ।
umaima ने हलक तर किया, नसें उठाई, उसे इल्तिजा करनी थी, मगर कैसे करती, या ये कहना चाहिए कि किस मुंह से करती। आज उसे एहसास हो रहा था, मगर सब कुछ गंवाने के बाद। वो
एक मिनट,
मोबाइल रिंग हुआ तो yahiya ने उससे इशारा देते कॉल यस की।
मामा से बात हो गई है, जैसा तुमने कहा वैसा ही होगा।
चेहरे पे बेसाहियत नुमायाँ थी। umaima उसे देख रही थी रही और इधर उधर देखता बात करता रहा। लहजे में थोड़ी सी अपनायत भी थी जो umaima ने महसूस की थी।
अलीना की कॉल थी,
yahiya ने मोबाइल रखते जवाब दिया, अ- अलीना कौन?
मेरी होने वाली बीवी।
सादा सा लहजा था, मगर umaima के दिल में चाकू घोंपने जैसा था।
तुम्हें कुछ बात करनी थी?
umaima ने नफ़ी में सर हिला दिया।
yahiya ने कुछ पल के लिए उसे देखा।
जब तुमने कहा था ना कि तुम मेरी तीसरी मोहब्बत नहीं बन सकती, तब मैंने खुद से अहद किया था ज़िंदगी में चौथी मोहब्बत कभी नहीं करूँगा, मगर बीवी ज़रूर लाऊंगा।
वो ठंडे या बस्ता लहजे में कहकर सीढ़ियाँ फलांगता गया। ज़िंदगी में कुछ अपने रेत की तरह होते हैं जिन्हें कितनी ही मजबूती से मुट्ठी में कैद कर लो, वो वक्त आने पर फिसल कर ज़िंदगी से निकल जाते हैं। umaima के दिमाग में तूबा का कहा जुमला गर्दिश करने लगा। फिर उसे याहान की कही बात याद आई।
ज़्यादा तकलीफ देह चीज़ वो होती है जब आपका पसंदीदा शख्स आपकी ज़िंदगी का हिस्सा हो, मगर वो आपकी किस्मत में कहीं ना हो।
तो आज उस ज़िंदगी की जंग में किस्मत जीत गई थी और umaima शाह शिकस्त खाकर मुंह के बल गिरी थी। वो इतनी शिद्दत से गिरी थी कि उसे महसूस हुआ उसका वजूद किरची किरची हो रहा है। इतनी किरचियाँ कि उसके साथ से भी कोई गुजरता तो वो लहूलुहान हो जाता। वो सोगवार से izha का बुलावा याद आने पर सीढ़ियाँ चढ़ गई।
मैं तुम्हारी बात समझ रहा हूँ ब्लैक रोज़, मगर मेरी बात समझो।
अंदर yahiya पहले से ही मौजूद था। umaima के मुर्दा कदम वहीं रुक गए।
मैं चाहता हूँ तुम उसे मनाओ कि वो शादी कर ले, जिससे भी करे मगर कर ले। वो अपनी अना की जंग में मुझे तो गंवा चुकी है, मगर तकलीफ से भी दो चार है। कल को मुझे और मेरी बीवी को इकट्ठा नहीं देख पाएगी, उसे तकलीफ होगी।
वो शिद्दत कोई से बोला, लहजे में थकन रकम थी। तो तुम्हें लगता है इस सब मेस का सिर्फ एक यही आखिरी हल है?
हाँ, यही एक हल है, क्योंकि मैं अब और नहीं झुक पाऊंगा।
वो दुख से कहता बाहर निकला। सामने ही umaima खड़ी थी। वो आंखें नहीं मिला पा रही थी, उसमें हिम्मत नहीं थी। yahiya उसके साथ से गुजर गया। अभी आपने बुलाया था? बैठो दिल, मुझे ज़रूरी बात करनी है। अभी आप बात करें, मैं यहीं ठीक हूँ। izha को निढाल सी लगी। अभी तो निकाह की रस्म बाकी थी, उसे उस पर तरस आ रहा था। दिल, सब बड़ों की बाहमी मुशावरत से फैसला किया गया है, इसलिए किसी को तुम पॉइंट आउट नहीं करना। मुझे डैड ने कहा कि मैं तुमसे पूछ कर उन्हें जवाब दूँ। वो मारी फंदी खड़ी थी। सब चाहते हैं तुम शादी कर लो। किससे? वो और कुछ नहीं पूछना चाहती थी। याहान से? izha ने यक ज़ुबान ही कहा। वो ट्रांस से बाहर आई। खुदा का वास्ता है आप ही। उससे बाकायदा हाथ जोड़ दिए। आप सबको अगर मेरी मौजूदगी से मसला है तो मैं आज शाम ही यहाँ से चली जाऊंगी, मगर मुझे शादी नहीं करनी। yahiya मूव ऑन कर चुका है दिल, तुम भी कर लो। ना चाहते हुए भी वो तल्ख हुई। मैंने सारी ज़िंदगी एक शख्स को सोचा और चाहा है, कोई दूसरा मेरे लिए yahiya मीर नहीं बन सकता, ना ही मैं किसी को मौका दूंगी। यही मेरा आखिरी फैसला है। गुस्सा उसके हवासों पर सवार हो रहा था। वो पाँव पटकते आंसुओं को ज़ब्त करती खुद को कमरे में बंद कर चुकी थी। izha बेबस सी खड़ी रह गई। दरवाज़ा नॉक हुआ, उसे लगा हाजिक आया है। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी हाजिक, जाए यहाँ से। वो हफीज़ से कह गई धीमे और नन्हे से कदमों की चाप पर izha पलटी। क्या हुआ डियर प्यारी मम्मा?
बेटा भी बाप की कॉपी था, बस आंखों का फ़र्क था, वरना हरकतें और बोल चाल सब उससे sikandar से जैसे कॉपी कर लिया था।
डियर प्यारी मम्मा,
वो करीब आया, izha मुस्कुराने लगी।
ये फूल डैडी ने अपनी डियर प्यारी वाइफ के लिए भेजा है।
इब्राहिम ने अपना हाथ आगे किया। izha गुलाब का फूल देख के हंसी।
और ये मेरी तरफ से डियर प्यारी मम्मी।
उससे दूसरा हाथ आगे किया। izha उसे गोद में उठाती उसकी दोनों आंखों और गालों पर बारी बारी लब रखते मुस्कुराई जा रही थी। वो उसकी ज़िंदगी में किए गए तवील सफ़र के बाद मिलने वाली नेमत की तरह था। इब्राहिम के लिए मोहब्बत उसके दिल में दिन ब दिन मजबूत और मुस्तहकम होती जा रही थी। लॉन में उन्होंने कब्ज़ा जमाया हुआ था। एक तरफ लड़कों की टीम थी जिससे murslin, taha, yahiya, Ahmar, Haziq, Arsal, Bilal, Shehzeen, Yusuf, Haziq और याहान थे। सब बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे सवाए याहान और yahiya के। दूसरी तरफ लड़कों की टीम थी जिसमें afaf, अनैरा, natasha, रोशाने, शहज़ीन और यूसुफ की बीवियाँ भी शामिल थीं। izha भी इब्राहिम के साथ ही आ गई थी। natasha के चेहरे पर उन सब ने बड़ा सा पल्लू निकाल रखा था। सब मस्ती मजाक में लगे थे। umaima भी वहाँ आके बैठी थी जिसे रोशाने खींच कर बाहर लाई थी।
चलो अब मेरी बारी।
शायरी की मुकाबलाबाजी लगी थी। बिलाल ने सबको चुप करवाते शेर पढ़ा।
हमको हमी से चुरा लो, एक सूखी सी मंगनी हमारी भी करवा दो, आमीन।
सबने हंसते यक ज़ुबान कहा। वहीं बिलाल ने अस्तग़फिरुल्लाह का वर्ड शुरू किया।
अब दूल्हे की बारी।
murslin ने घूंघट में बैठी हुई अपनी बीवी को देखा।
मरीज़ाने मोहब्बत को फ़क़त दीदारे यार काफ़ी है, हज़ारों तिब के नुस्ख़ों से निगाह यार बेहतर है।
दोनों अतराफ वाह वाह का शोर मचा। natasha भी रोशाने के पीछे होती मुस्कुरा दी।
दुल्हन कुछ कहना पसंद करेंगी?
taha ने पूछा, तेरे दीदार के लम्हे बहुत कीमती थे, हम अगर आंख झपकते तो हसारा करते।
भाभी तो शायरा निकली।
इन जुमलों के साथ साथ हूटिंग और तालियां भी जारी थीं। चलिए taha भाई, अब आप सुनाएं।
किसके लिए? अपनी बीवी के लिए कमीने।
murslin ने उससे मुक्का चढ़ा। हाज़िक सबको बागौर देखता हंस रहा था। कितनी ही देर वो सब हंसी मजाक में मसरूफ़ रहे। तभी हाज़िक ने murslin को कोनी मारी, उसे taha को इशारा दिया। फिर सबने izha को बीच में घसीटा।
भाई की शान में कोई शेर?
मैं नाराज़ हूँ उनसे।
चलें नाराज़गी में ही सुना दे।
taha बासित था। टूटा हुआ एक सांस हूँ मैं, अम्मी के दामाद से नाराज़ हूँ मैं। वो एक ही सांस में रूठेपन से एक अदा से बोली थी। वहीं सब हंसी से लोटपोट होते तो कुछ वाह वाह करते रह गए। हाज़िक को अपनी dear wife plus drama queen से ऐसी ही तवक्का थी। वो भी उसे दाद देने वाली नज़रों से तकता रहा।
भाई, आप जवाब में क्या बोलेंगे?
कौन करता है तेरे बाद तेरे जैसा सुखन? हम तेरे बाद भी किसी से कहाँ बोलते हैं? क्या गलत करते हैं हम फ़र्त अकीदत से कभी? तेरी आंखों को अगर सारा जहान बोलते हैं।
उससे मोहब्बत पाश नज़रों से देखते चाहत से अदा किए गए इन लफ्ज़ों में मोहब्बत एहतराम कमाल का था। सभी वाह वाह करते रह गए। बिलाल की नज़र एक तरफ बैठे यहाँ पर ठहरी।
भाई साहब, आप भी हमारी टीम का हिस्सा हैं, कुछ बोलेंगे नहीं? कोई शेर, कोई गज़ल?
उसने अदाए शौक़ से कहा। यहाँ फ़क्त मुस्कुरा कर सर हिला गया।
एक गज़ल लिखी थी, वो ही सुना देता हूँ।
उससे umaima पर नज़र डालकर हटाते हुए जो कहा, yahiya भी देख चुका था। उससे umaima को बुझी नज़रों से देखा।
एक लड़की है उम्मीद की किरण जैसी, सुर्ख गुलाबों से मुअत्तर इत्र जैसी, कुछ ज़िंदगी से हारी हुई, कुछ लोगों से डरी हुई। मैं गया था उसकी ज़िंदगी में अपनी बेरंग सी ज़िंदगी लेकर, उसे जीने का हौसला देने, उसे सब्र का सलीका सिखाने, मगर हाय अफसोस रहा मुझे अपनी एक नादानी पर। उसे खुदा के करीब करते करते अपना आप उसे मैं सौंप आया। दिल दिमाग सोचों पर उसके नक्श साथ खींच लाया। उसको तो खबर भी ना थी इस दिले ज़ार की तमन्ना की। वो जीती थी किसी और की मोहब्बत में और मैं सांसें लेता था अपने लाहासिल इश्क में। वो मौत से पहले मौत जैसी थी, मेरे बेरंग ज़िंदगी में रंगों में ढलती तितली जैसी थी। वो किसी और के आंगन की शैदाई में कैद करने उसे निकला था। फिर ज़िंदगी ने एक ठोकर मारी, मैं अपने दिल को मारे उसके शहर से निकल आया था। फिर खुद को उसका आदी बना के उसके हवाले कर आया था। हाँ, मैं अपनी मोहब्बत को किसी और के लिए छोड़ आया था।
लगता है भाईजान का दिल पूरी तरह टूटा है। सब उसके बेहतरीन लफ्ज़ों पर दाद देने में मसरूफ़ थे, जबकि yahiya, umaima, हाज़िक और izha खामोशी से इस दिले बर्बादी के तमाशे में शामिल थे।
दूल्हे साहब, अब आप भी चुप का रोज़ा तोड़ें।
अरसल ने अब के बुत बने yahiya को घसीटा। वो तकिए पर सर रखे बाजू गर्दन के नीचे दिए लेटने के अंदाज में बैठा था।
मैंने कुछ बोला तो भाभी की टीम हार जाएगी।
उसकी चिढ़ाती नज़रें umaima पर थीं, जो सबने बागौर पहचान ली। हम डरते हैं कोई तुमसे? natasha बोली।
बात डरने की नहीं, लफ्ज़ों की है भाभी जी। हम लफ्ज़ों में मात देने का हुनर तो जानते हैं, मगर आपका हारना हमें अच्छा नहीं लगेगा।
उसका एटीट्यूड और सर्द लहजा वहाँ सबको मुश्ताल कर रहा था। तुम शुरू करो, जवाब देना हमें आता है, रुशाने ने भी हिम्मत से कहा।
रूह में शामिल है, फ़क़त नस नस में नहीं। वो एक शख्स जो मेरी दस्तरस में नहीं। हल यही है कि भूल जाऊं उसे, और एक यही बात मेरे बस में नहीं।
वो शायरी के लफ्ज़ों के जाल में अपना हाल दिल बयान कर बैठा था। दोनों तरफ खामोशी थी, जबकि लड़कियों की टीम ये सोच रही थी कि जवाब कौन दे, मगर दफ़ातन जवाब आया, अक्स अक्स गुमा गुमा ख्याल सारे मुसरत, तू नहीं तो कुछ नहीं, सहारे सारे मुसरत। चूँकि नज़रें लरज़ी पलकें और लहजा नदामत से भरपूर, वो भी शायरी का सहारा लेती अपना दिल खोल रही थी। yahiya तनफ़्फ़ुर से हंसा, सीधा होके बैठा, उसे देखा। मुकाबला टफ होने वाला था। सभी मनो अन उनकी तरफ मुतवज्जा थे।
आप हरीम नाज़ में शौक से आए बेहिजाब, अब वो जुनून जुनून नहीं, अब वो नज़र नज़र नहीं।
आखिरी मिसरे पे उसके लहजे में तकलीफ़ आ समाई। वो उससे बतला रहा था, मगर umaima तकलीफ़ में डूबी दिल को नफ़ी किए जा रही थी। मेरी उम्र भर की मुसाफतें मुझे एक पल न थका सकी, तेरी एक नज़र की बेरुखी से मैं ज़रा ज़रा बिखर गई। वो अपनी तकलीफ़ अयां करने की कोशिश में आंसू भी पी रही थी। याहान का वजूद उसकी तकलीफ़ में खुद भी मुब्तला होता महसूस हो रहा था। वो वहाँ से उठ गया।
एक निशानी भी फरामोश नहीं की उसकी, एक भी ज़ख्म को आराम नहीं आने दिया। उसने एक दिन मुझे नाकाम कहा और मैंने खुद को अपने भी किसी काम नहीं आने दिया।
yahiya के लहजे में गहरे गम की आमाइश हुई। हमने ताख़ीर से सीखे हैं मोहब्बत के असूल, हम पर लाज़िम है तेरा इश्क दोबारा कर ले। ये भी मुमकिन है तुझे दिल से भुला दें हम, ये भी मुमकिन है तुझे जान से प्यारा कर लें। उसने आखिरी मिसरा yahiya की आंखों में अपनी शिद्दत से चीख चीख कर धाई देती नज़रों को डालकर कहा था, मगर अब पानी सर से गुजर चुका था। उससे यूं ही नज़र मोड़ी। umaima का दिल भर आया।
जो मेरे ज़ब्त का शराज़ा मुंतशिर कर दे, तेरे सितम को अभी वो अदा आती नहीं।
साफ गोई से जैसे हाथ उठा दिए गए थे। वो कर ही क्या सकता था। कुछ देर बाद उसका निकाह था, मगर umaima शायद वो जैसे आज ही उसे पा लेने की ज़िद पर अड़ गई थी, मगर उसकी फिरती नज़रें भी दिल को छलनी कर गईं। दूसरी तरफ मौत सा सन्नाटा छा गया। लफ्ज़ों की बजाय नज़रों ने जो पैगाम सुनाया था, उसके बाद कहने को कुछ नहीं रहा था। आंसू पलकों पर आन पहुंचे। वो उठती अंधाधुंध अंदर को भाग गई। yahiya भी सब कुछ पटकता विला से बाहर निकल गया। बाकी सब जूं के तूं रह गए थे।